हेलो माई यूटू फैंबली तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे तरब से आप सब को हैपी निवी यर तो फ्रेंड ये गाजर का हलवा आप देख रहो ना जितना ये दिखने में यम्मी है उतना ही ये खाने में डिलिसियस है तो हम इस नए शाल की सुरवात करते हैं इस डिलिसियस गाजर के हलवे हेलो माई यूटू फैंबली तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाजर को कद्दुकस या ग्रेट किये हुए तो ठंड आ गई है और ठंड में गाजर का हलवा ना खाया तो फिर क्या खाया इस वीडियो में मैं एक असान तरीके से इसे बनाऊंगी जिसे देखकर आप भी सूचेंगे कि जब इतनी एजली और क्वीकली गाजर का हलवा बन सकता है तो क्यो ना वीक में दू बर या तीन बर बनाएं यहां में गाजर ले ली थी आदा कीलो और उसको अच्छे से छील के फिर उसको अच्छे से वाश करके उसको चोटे चोटे पीस हमें कर लेने हैं उसके बाद हम यहां कुकर में आज गाजर का हलवा बनाएंगे जी हां कढ़ाई मनें कुकर में बनाने वाले हैं तो कुकर गरम हो गया है और अब मैं उसमें डाल दी थी घी एक स्पून और जब घी थोड़ा गरम हो जाए तो हम इसमें डालेंगे इलाइची इलाइची का अगर पाउडर आपके पास है तो आप वाइट कर लो अगर नहीं है तो कोई बात नहीं इलाइची को ऐसे छोटे पीसे में तोड़ लो कि अधा हनो से ही और फिर इसको इसमे डाल दो और इसकी मेल जूँछ इन को हमकों इसमे डाल देना है , यह गाजर बहुत ही फ्रेश ऐब जूशी है मैंने यहां रेड गाजर लिया है ठंडियों में आसानी से रेड गाजर मिल जाते हैं अगर आपके पास नहीं है तो आप औरेंज वाला भी यूज़ कर सकते हो तो इसके बाद हमें इसे अच्छे से चलाना है तो यह जो टिप्स है यह बहुत कमी लोगों को पता होता है कि अगर आप इसको गाजर को अच्छे से कुछ दिर भुनोगे तो इसका जो टेस्ट है वो भी बहुत बढ़ जाता है और इसकी जो सोंधी खुसबू आती है वो मैं क्या बता हूँ तो इसको चलो 5 मिनट भुनते हैं गाजर का हलवा तो घर में सब को पसंद होता है तो मेरे असान तरीके से आप भी बनाएं गाजर का हलवा और घर में सब को खिलाईए और सब को खुश करिए तो यहां गाजर को 5-7 मिनट भुनने के बाद हम इसमें एट करेंगे एक कप बड़ा जो कप होता है उससे दूद और उसके बाद इसको भी हम एच्छे से बिलकुल लो फलेम पे चलाना है तो जो गाजर का हलवा है आप जितना इसको लो फलेम पे चलाओगे बनाओगे पक तो इसका जो टेस्ट ना उत्रहीं खुब निखड़के आने वाला है तो मिल्क डालने के बाद भी मैंने इसको अच्छे से भून लिया है पका लिया है लो फलेम पे अब इसमें हम लगाएंगे कूकर को बंद कर देंगे और इसमें हम लगाएंगे दो सीटी तो चलो दो सी कि अच्छे वाले हिस्से से आप इसको अच्छे से मैश करिए क्योंकि यह अलरी बहुत ज़्यादा पग गया रहता है इसलिए बहुत इजली मैश हो जाएगा तो आपको थोड़ा इसको प्रेस करना है गाजर को और धीरे-धीरे बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है और यह बिल्कुल अच्छे से स्मूथ हो जाएगा और मैश हो जाएगा यहां मैं एक ऐसी टिप्स आपको देना चाहती हूं बताओंगी जिससे आपका गाजर का जो हल्वा है उसका जो टेस्ट है आउप स्टेंडिंग होने वाला है बिल्कुल हल्वाई जैसा होने वाला है तो आ मैंने इसमें बहुत सारा चीनी डाला स्वाद अनुसार जितना आपको मीठा पसंदें डालिये और उसके बाद जो भी आपके घर में ड्राइफूट से वह डालिये तो मेरे पास यहां किश्मिस्ता और काजू तो मैंने वह डाल दिया आप कुछ भी जिससे बादाम हो या पिर जो भी आपके पास घर में ड्राइफूट से वह डाले और उसके बाद इसको बिल्कुल अच्छे से मैश करते रहें चलाते रहें बिल्कुल लो फ्लेम पे अब एक और बात जब आपका जो गाजर का हल्वा है 90 परसंट पक जाए तब हमें इसमें एक स्पून और घी अच्छा आने वाला है तो यहां नाइटी परसंट पक गया सिफ हमें जो इसका जो दूद है मिलके इसे रिडियूस करना है तो यह देखिए यहां दूद भी गाजर के हल्वा से रिडियूस हो गया है और बिल्कुल यह ड्राइव हो गया है तो इसको हम पांच मिनट और भ हल्वा सर्फ कर दिया है जो कि बहुत ही टैंप्टिंग डिलीसियस है कोई गेस नहीं कर पाएगा कि यह काजर का हल्वा आपने कढ़ाई में नहीं कूकर में बनाया है ट्राइज जरूर करिएगा और अगर मेरा इच्छोटा सा वीडियो आपको पसंद आएगा तो लाइक अप्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे साथ जूरे रहने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो ऐसे जटपट एंड डिलीसियस टैंप्टिंग गाजर कालवा बनाने के लिए मेरे इस तारीके को फॉलो करें और अपने गेस्ट को या अपने फैमिली मेंब को खिला के हैपी करें तो मिलते अपने नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाब बाई ठीक केर